हर हर महादेव। आप ये जो देख रहे हैं चलचित्र, देखते भी रहिए और सुनते भी रहिए। ये महाराज कौशिक जी हैं, वृंदावन में, वृंदावन के हैं और कथावाचक हैं। और इनका जो एक चलचित्र है वो बड़ा ही वायरल हो रहा है, जिसमें ये क्या कर रहे हैं, रेल की पटरी पर बैठकर शिवलिंग का अभिषेक कर रहे हैं और अभिषेक कर रहे हैं मंत्रों के द्वारा कर रहे हैं और अभिषेक करते हुए वहाँ पर इनका वीडियो बनाया जा रहा है। वीडियो बनाकर किसी ने डाल दिया है, अब वो एबीपी न्यूज़ इत्यादि पर भी वायरल हो रहा है। तो मैंने भी देखा है और मेरे को दो लोगों ने अब तक भेजा है और ये कहा है कि आप इनके बारे में क्या कहेंगे, अन्य के लिए तो आप बोल देते हैं किंतु इनके बारे में आप क्या कहेंगे। देखिए, मैं किसी का विरोध नहीं करता हूँ, मेरे लिए सभी कथावाचक भी पूजनीय हैं, आदरणीय हैं, सम्माननीय हैं, किंतु कुछ लोग क्या कर जाते हैं कि उनको मंच मिल जाता है और प्रसिद्धि थोड़ी सी भी मिल जाती है तो वो ऐसे ऐसे कृत्य करने लग जाते हैं जिससे विधि विधान को ठेस पहुंचती है। अब इसमें कारण क्या रहा है, कौशिक जी महाराज कह रहे हैं, एक चलचित्र में देख रहे हैं, वो एक चलचित्र में बता रहे हैं और क्षमा भी मांग रहे हैं कि इस प्रकार की भूल मुझसे हुई है, तो हे भोलेनाथ मुझे क्षमा करें, दोबारा पुनः ऐसी जो है गलती मेरे से दोबारा ना हो, ऐसी शक्ति भी देवे, ऐसी क्षमा प्रार्थना वो कर रहे हैं, पश्चाताप भी उन्हें हो रहा है। अब देखिए, यदि ये वीडियो वायरल नहीं होता तो क्या कौशिक जी पश्चाताप करते? नहीं करते। यदि विरोध नहीं होता तो ये पश्चाताप होता? नहीं होता। तो आप जब विरोध ही नहीं करोगे तो इस ही प्रकार से हमारे धर्म में इस ही प्रकार से जो सुप्रसिद्ध लोग हैं वो इसी प्रकार के कृत्य करने लग जाते हैं। और उनका इतना अच्छा प्रयास रहता है कौशिक जी का। मैंने सुना है कि बहुत गौशालाएं हैं, सनातन धर्म के लिए भी प्रचार प्रसार करते रहते हैं। कभी-कभी अशास्त्रीय जो वक्तव्य हैं छोटे-मोटे आते रहते हैं, लेकिन इतना नहीं उनका कभी ऐसा कभी प्रचार हुआ या कभी वायरल हुआ, कभी मैंने देखा नहीं है। आप अब बात है कि उन्होंने कहा कि मुझे समय नहीं था, मेरे पास जगह नहीं थी, इसलिए मैंने जल्दीबाजी में जल ना उपलब्ध होने के कारण मैंने ऐसा कर दिया है। देखिए भाई साहब, ट्रेन की पटरी पर कितनी गंदगी रहती है आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। आपने चाहे वहाँ पर कितनी भी साफ़ सफाई कर ली होगी, कुछ भी किया होगा, किंतु वो एक अशुद्ध स्थान है। ऐसी परिस्थितियों में, ऐसे समय में यदि आपका नियम है शिवलिंग का अभिषेक करने का, तो उस परिस्थितियों में शिव पुराण में क्या कहा गया है कि आप अंगूठे का शिवलिंग बनाकर भी ऐसा कर सकते हैं। जल भी उपलब्ध ना हो, पुष्प उपलब्ध ना हो, अक्षत उपलब्ध ना हो, या पूजन सामग्री उपलब्ध ना हो, आपके पास शिवलिंग भी उपलब्ध ना हो, तो आप मानसिक पूजा भी कर सकते हैं। आप अपने आगे मनीषी लगाते हैं, किंतु आदि गुरु शंकराचार्य जी ने मानस पूजा लिखी है और मानस पूजा का विधान बनाया है। उनसे पहले श्री नारद जी ने बनाया। नारद पुराण में भी स्पष्ट रूप से कहा है, यदि उपलब्ध ना हो, परिस्थिति समय ऐसा बन जाए जहाँ पर आपका मन ऐसा कहे कि अब मैं कैसे करूँ, तो मानसिक पूजा का विधान इसलिए बनाया गया है। तो आप मानसिक पूजा करें, लेकिन इससे क्या होता है कौशिक जी महाराज, आपका मैं सम्मान करता हूँ, यद्यपि मैं आपकी ना तो कथा कभी सुनता हूँ या ना मैं आपको सिर्फ नाम से जानता हूँ या आपके चेहरे से पहचानता हूँ कि आप कौशिक जी महाराज हैं और कथावाचक हैं और गौशालाएं हैं आपकी बड़ी। आपको क्या सोचना चाहिए था, आगे पीछे कम से कम इतना सोचना चाहिए था कि हम पुराण पढ़ते हैं, पुराण पढ़ाते हैं, पुराण का श्रवण करवाते हैं भक्तों को, सज्जनों को, उनमें से आप लोगों के अनुयायी क्या करेंगे अब? वो क्या प्रमाण मानेंगे कि अब जब शिवलिंग का अभिषेक हम पटरी पे कर सकते हैं, हमारे महाराज कौशिक जी पटरी पे कर दिए हैं, तो हम हवन भी कर सकते हैं, या फिर हम पूजा पाठ भी पटरी पर बैठकर कर सकते हैं, या ऐसे स्थानों पर कर सकते हैं। वीडियो वायरल हुआ है, इसमें आपकी त्रुटि रही है, इसमें आप गलत हैं, इसलिए आपको पश्चाताप करना पड़ा। धन्यवाद आपको कि आपने पश्चाताप किया, भोलेनाथ से क्षमा प्रार्थना करी है, किंतु ऐसा कार्य करते ही क्यों हैं? अब मैं आपका ही विरोध नहीं कर रहा हूं, मैं आपके कृत्य का विरोध कर रहा हूं। इससे आपके फॉलोवर्स पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, आपके फॉलोवर्स यथावत बने रहेंगे, आप निश्चिंत रहिए। अन्य जन हैं, अन्य कथावाचक हैं, या अन्य जो जगत गुरु लगा के घूम रहे हैं, महामंडलेश्वर लगा के घूम रहे हैं, स्वयं को तांत्रिक बता रहे हैं, इनके कृत्यों से साधारण जनमानस पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है और दुष्प्रभाव पड़ता है। वो लोग इन्हें देवता मानते हैं चलते फिरते। लेकिन आपने कभी सोचा है जो, जो ब्राह्मण नित्य गायत्री संध्या करता है, सदाचार का आचरण करता है, नित्य जप अनुष्ठान कर रहा है, वो आपके लिए देवता है या जो ये अशिक्षित लोग हैं ये देवता है? ये हिंदुओं का, ये सनातन धर्मियों का बहुत ही बड़ा दुर्भाग्य है कि आपको जिन्हें पूजना चाहिए, जो आपके लिए पूजनीय है, आदरणीय है, उन्हें छोड़कर आप ऐसे अशिक्षितों का मार्ग अपना रहे हैं, ऐसे अशिक्षितों का पूजन कर रहे हैं। अरे भाई, दो प्यार के बोल या दो मोटिवेशनल स्पीच तो मैं भी दे सकता हूँ, हर कोई दे सकता है। जिन्हें सस्वर यजुर्वेद संहिता कंठस्थ है, जिन्होंने अध्ययन किया है, परिश्रम किया है, आश्रमों में रहकर गुरु परंपरा को निभाया है, गुरु की शरण में रहकर उन शिष्यों ने भूखे प्यासे रहकर, व्रतों में रहकर, चार चार बजे उठकर वेद पाठ किया है, नित्य गायत्री संध्या करते हैं, शिखा तिलक ब्रह्मसूत्र इत्यादि धारण किए रहते हैं, वो है आपके लिए पूजनीय। आपके लिए ऐसे लोग पूजनीय जो रेल की पटरियों पर पूजा पाठ कर रहे हैं, ब्राह्मणों को नीच बता रहे हैं। ऐसे ऐसे भी कुछ गुरु हैं जो ब्राह्मणों को नीच बता रहे हैं। ऐसे ऐसे भी गुरु हैं जो शिवलिंग पर घर कुछ छड़वा रहे हैं। ऐसे ऐसे भी गुरु हैं जो कथाओं के माध्यम से स्वयं का मजाक बनवा रहे हैं। एक कोई बाबा है, वो कहता है कि बिग बॉस में नहीं जाऊंगा मैं, और बिग बॉस में जाकर गीता का प्रचार कर रहे हैं। किनको गीता ज्ञान दे रहे हैं आप? गीता ज्ञान सर्वसाधारण नहीं है क्या? सभी के पास आज गीता ज्ञान है। गीता को पढ़ने वाले आज कहीं से भी उपलब्ध करके गीता पाठ श्रवण कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आपके गीता पाठ की पुस्तक भेंट करने से कोई गीता का ज्ञान प्राप्त नहीं कर लेगा। गुरु की शरण में, गुरु के चरणों में रहकर गीता का अध्ययन करना पड़ता है। मेरा क्रोध नहीं है, ये एक दुख है, ये बहुत बड़ा दुख है। जितना मुझे दुख होता है उतना आप सभी को भी होना चाहिए। अरे भाई, धर्म और धन, इनमें कुछ अंतर तो समझिए। धन कमाने के लिए आप धर्म को कहाँ ले जा रहे हैं? क्या धन ही सब कुछ हो गया है? छोड़िए ऐसी आदतें, ऐसे कृत्य करना अब तो छोड़ दिए। सभी से निवेदन है ये, मुझसे भी मेरा निवेदन है ये, गुरु ग्रंथ गोविंद इनकी कृपा आप पर रहे, ऐसा प्रयत्न कीजिए। ग्रंथों का आश्रय लीजिए, ग्रंथों को पढ़िए, उनका अनुसरण कीजिए। उसके बाद में आप सुप्रसिद्ध होते हैं या नहीं होते हैं वो वो भगवान की इच्छा है। लेकिन आप धर्म के मार्ग में चलकर भी यदि सुप्रसिद्ध होकर भी ऊंचे ऊंचे मंचों पर मंचों पर बैठकर भी इस प्रकार के कृत्य करते हैं तो ये निंदनीय है, ये अशास्त्रीय है। इसलिए आपसे निवेदन है कि ऐसा कृत्य ना करें। और यदि इन चलचित्रों को देखकर इनका अनुसरण कर रहे हैं कुछ लोग तो वो भी ना करें। ये आपसे निवेदन है, ये मेरा विरोध नहीं है किसी से। कौशिक जी महाराज को मैं पुनः प्रणाम करता हूँ और कौशिक जी महाराज से निवेदन है कि आप चिंतित ना होएं, इस प्रकार के कृत्य ना करें बस। हर हर महादेव।